दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आप सभी के लिए lic cold canvassing की पूरी की पूरी सीरीज लेकर के आया हूं, जिस सीरीज में मैं पहले तीन वीडियो आप सभी के लिए ला चुका हूं। तो यदि बात की जाए पहले वीडियो में तो मैंने आपको उसमें रिटायरमेंट के बारे में बताया और दूसरे वीडियो में मैंने आपको एजुकेशन के ऊपर बताया और तीसरे वीडियो में मैंने आपको मैरिज प्रोजेक्ट के बारे में बताया। यानी आप घर घर जाकर, दुकान दुकान जाकर, यानी आप किसी भी अनजान व्यक्ति से मिल करके उससे ऐसी क्या बात कर सकते हैं और ऐसी कौन कौन सी बातें कर सकते हैं जिससे कि वो अपने रिटायरमेंट को सुरक्षित करने के लिए या अपने बच्चे के एजुकेशन व उसकी मैरिज को सुरक्षित करने के लिए आपसे बहुत ही आसानी से इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद ले। तो यदि आपने इन तीनों वीडियो को पहले देखा है तो बहुत अच्छी बात है, और यदि आपने इन वीडियो को ना देखा हो, यदि आप इन वीडियो को देखना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इन वीडियो की लिंक मिल जाएगी, आप उस लिंक पर क्लिक करके इन वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं इस lic cold canvassing के नए वीडियो के बारे में, यानी चौथे नंबर के वीडियो के बारे में। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ लोगों के जो घर के खर्चे होते हैं उनको सुरक्षित करने के बारे में, यानी आप किस तरह से घर घर जाकर, दुकान दुकान जाकर, यानी आप किसी भी अनजान व्यक्ति से मिल करके उससे ऐसी क्या बातें कर सकते हैं जिससे कि वो व्यक्ति अपने घर के खर्चों को सुरक्षित करने के लिए बहुत ही आसानी से आपसे इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद लें। तो मैं आपको इसके बारे में कुछ आगे बताऊं, इससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें, जिससे कि आने वाले समय में जो भी हम नए वीडियो अपलोड करेंगे उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए अब बात करते हैं कि किस तरह से आप घर घर जाकर, दुकान दुकान जाकर, यानी किसी भी अनजान व्यक्ति से मिलकर आप उससे क्या बात कर सकते हैं, ऐसी कौन सी बात कर सकते हैं जिससे कि वो व्यक्ति अपने घर के खर्चों को सुरक्षित करने के लिए आपसे बहुत ही आसानी से इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद लें। तो जब भी आप अपने घर से बाहर निकलें, आप किसी के घर जाएं या किसी की दुकान पे जाएं या आप किसी भी अनजान व्यक्ति से मिलें, तो सबसे पहले तो आपको अपना इंट्रोडक्शन दे देना है कि भैया नमस्ते, मेरा नाम Avdhesh Upadhyay, मैं life insurance corporation of India में काम करता हूं और अभी मैं एक छोटा सा सर्वे कर रहा हूं लोगों के घर को सुरक्षित करने के लिए, जिसके लिए मुझे अभी आपका सिर्फ दो मिनट का समय चाहिए। तो क्या भैया मैं अभी आपसे दो मिनट बात कर सकता हूँ? अब दोस्तों, जब किसी व्यक्ति से आप इस तरह से बातें करोगे और उससे आप समय मांगोगे दो मिनट का, तो जो ज़्यादातर लोग होंगे वो आपको बहुत ही आसानी से अपॉइंटमेंट दे देंगे, यानी दो मिनट का समय आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो वो व्यक्ति जब आपसे कहे कि हाँ कहो आप क्या कहना चाहते हैं, तो आपको उस व्यक्ति से कहना है भैया जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं घर को सुरक्षित करने के लिए एक छोटा सा सर्वे कर रहा हूँ, तो भैया सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपके घर का जो खर्चा है वो महीने का कितना है, यानी कितने रुपए आपको अपने घर के खर्चे को मैनेज करने में हर महीने लगते हैं। अब दोस्तों, जब आप किसी व्यक्ति से ये सवाल पूछोगे तो वो आपको एक अमाउंट बताएगा और ज़्यादातर जो लोग होंगे वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ही अमाउंट बताएंगे। कोई व्यक्ति आपसे कहेगा कि मेरे घर के जो खर्चे हैं वो बीस हज़ार रुपये महीने का मुझे लगता ही लगता है, कोई कहेगा कि मेरे घर के जो खर्चे हैं उन्हें मैनेज करने के लिए दस हज़ार लगता है, तो कोई व्यक्ति कहेगा पंद्रह हज़ार लगता है, हो सकता है कोई व्यक्ति कहे कि पचास हज़ार रुपये लगता है। तो देखा जाए तो कोई भी व्यक्ति कुछ भी अमाउंट बताए आपको उसे सुन लेना है और उसके बाद आपको उस व्यक्ति से अगला सवाल पूछना है भैया देखा जाए तो आपके जो ये घर के खर्चे हैं, जो भी आपका घर का किराया है या जो भी आपके मेडिकल वगैरह के खर्चे लगते होंगे, बच्चे की स्कूल की फ़ीस लगती होगी और जो भी आपके घर के खाने पीने के खर्चे होते होंगे या इसके अलावा कभी आप घूमने फिरने जाते हो, यानी आपके घर के छोटे से छोटे और बड़े से बड़े जितने भी खर्चे हैं वो आपकी इनकम से ही पूरे होते हैं। क्या भैया मैं आपसे सही कह रहा हूँ? अब दोस्तों वो व्यक्ति आपको हाँ कहेगा, वो यही बोलेगा कि हाँ मैं जो भी पैसा कमाता हूँ उसी से ये सारे खर्चे मैनेज होते हैं। उसके बाद आपको उस व्यक्ति से कहना है तो भैया देखा जाए तो ये जो आपके घर के खर्चे हैं ये पूरी तरह आपकी इनकम के ऊपर डिपेंड है। तो भैया मैं आपसे जानना चाहूँगा, यदि आपकी जो ये इनकम है कभी बंद हो जाती है या बहुत कम हो जाती है तो उस कंडीशन में जो है आपके घर के खर्चे हैं क्या ये कंटिन्यू चलेंगे या ये भी कम हो जाएंगे? अब वो व्यक्ति आपसे कहेगा कि मेरे जो घर के खर्चे वो थोड़ा ना कम होंगे, वो तो लगेंगे ही लगेंगे। मेरे जो खाने पीने के खर्चे हैं या घूमने फिरने के खर्चे हैं, यानी घर के जो भी छोटे बड़े खर्चे हैं वो तो पैसा लगेगा ही लगेगा। यदि मुझे इनकम कम मिलेगी तो हो सकता है मैं खर्चे थोड़े कम करूं, लेकिन ज़्यादातर कंडीशन में मैं कितना भी कम करूं ज़्यादा अमाउंट कम नहीं कर सकता। तो दोस्तों जब वो व्यक्ति आपको इस तरह से जवाब देता है तो इसके बाद आपको उस व्यक्ति से कहना है तो भैया मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि आज जो आप इनकम कमाते हो उससे ही आपके घर के जो खर्चे हैं वो अच्छी तरह से मैनेज होते हैं। लेकिन भैया दो पल के लिए आप सोच के देखो, यदि आज आपके साथ कुछ अनहोनी हो जाती है, भगवान ना करे, लेकिन यदि आपके जीवन का अंत हो जाता है तो उस कंडीशन में जो ये पैसा आप आपकी फैमिली को कमा कर देते थे, जिससे कि आपके सारे खर्चे घर के मैनेज होते थे, ये पैसा कहाँ से आएगा? और भैया यदि ये पैसा आपकी फैमिली को हर महीने नहीं मिल पाएगा तो आपके फैमिली को घर चलाने में कितनी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा, कितनी मुसीबत होगी उन्हें, कभी इसके बारे में सोचा है आपने? और भैया आप इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि भगवान न करे लेकिन जो अनहोनी है वो कभी भी किसी भी व्यक्ति के साथ घट सकती है। तो यदि आपके साथ कुछ हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या आपने कुछ ऐसा इंतजाम करके रखा है कि आपके परिवार को जो आप ये इनकम कमा कर देते थे जिससे आपके घर के खर्चे मैनेज होते थे, ये पैसा कंटिन्यू आपकी फैमिली को मिलता रहे? अब दोस्तों जब ये सवाल आप किसी व्यक्ति से पूछोगे तो जो ज़्यादातर लोग होंगे वो आपको यही कहेंगे नहीं ऐसी कोई प्लानिंग तो नहीं करी है, हाँ कुछ चीज़ें कर रखी हैं जिसकी वजह से इतना पैसा मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ दोस्तों, जो व्यक्ति आपको अमाउंट बताएगा वो बहुत कम बताएगा, यानी जितने पैसों की आवश्यकता उसकी फैमिली को हर महीने होगी उतना पैसा उन्हें नहीं मिल पाएगा। तो इसके बाद दोस्तों आपको उस व्यक्ति से कहना है भैया मेरे पास एक बहुत शानदार प्लान है, जिस प्लान को यदि आज आप ले लेते हैं तो भगवान ना करे लेकिन यदि कभी आपके जीवन का अंत हो जाता है तो उस कंडीशन में भी आपकी फैमिली को हर महीने उतना पैसा मिलता रहेगा जितना कि आप कमा कर लाकर देते थे, जिससे कि आपकी फैमिली सारे खर्चों को अच्छे से मैनेज कर पाती थी। तो भैया क्या आप उस प्लान को जान करके अपने घर को सुरक्षित करना चाहेंगे? अब दोस्तों जब इस तरह से बातें आप किसी व्यक्ति के साथ करोगे तो वो व्यक्ति आपको यही कहेगा हाँ कौन सा प्लान है, कैसा प्लान है, बताओ मुझे, समझाओ मुझे।
अब जब वो व्यक्ति आपसे कहे कि हाँ प्लान बताओ, तो आपको वहीं पर अपना प्लान नहीं बताना है। आपको उस व्यक्ति से कहना है, भैया ये जो समय है मेरा अपॉइंटमेंट लेने का है, यानी अभी मैं आपके पास सिर्फ अपॉइंटमेंट लेने ही आया हूँ। हाँ, मीटिंग में जब मैं आपके पास आऊँगा उस समय मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊँगा और भैया कौन सा प्लान है, कैसा प्लान है और इसके क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलेंगे, वह क्या बेनिफिट आपकी फैमिली को मिलेंगे, ये सारी चीज़ें जानने और समझने के लिए आपको 20 मिनट का समय देना होगा। और भैया ये 20 मिनट का समय आपको अभी नहीं देना है, क्योंकि भैया अभी मैं आपके पास सिर्फ अपॉइंटमेंट लेने के लिए ही आया हूँ। तो बताइए भैया मैं आपसे कल मिलूँ या परसों? अब दोस्तों व्यक्ति आपसे कहेगा कि ठीक है आप कल मिलो। तो इसके बाद आप उस व्यक्ति से समय मांग लीजिए कि भैया कल किस समय आपसे मिलना सही रहेगा, सुबह 9 से 12 के बीच में या शाम को 4 से 8 के बीच में। और जब आप इस तरह से उससे समय पूछोगे तो जो भी समय उसके पास होगा वो आपको दे देगा। तो वो व्यक्ति आपसे कहेगा कि हाँ ठीक है, आप सुबह 9 बजे मिलो या 10 बजे मिलो, आप कल सुबह मिल सकते हो। तो इसके बाद आपको उस व्यक्ति ने जो भी दिन बताया वह जो भी समय बताया वो आप अपनी डायरी में लिख लीजिए। और उस व्यक्ति ने आपको अपना कीमती 2 मिनट का समय दिया, आपकी बातें ध्यान से सुनी, इसके लिए उसे आप थैंक यू कहिए और आगे निकल जाइए। और वापस से आप जिस घर जाना चाहते हैं, जिस दुकान पर जाना चाहते हैं, यानी आप किसी भी अनजान व्यक्ति से मिलना चाहते हैं, उसके पास आप जाइए और इसी तरह से बात कीजिए और अपनी मीटिंग के लिए अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए। और जब आप मीटिंग में जाएंगे तो वहाँ पर जो आपको इंश्योरेंस प्लान बताना वो इसी तरह से बताना है कि भगवान ना करे यदि उसके साथ कल को कोई घटना घट जाए, वो इस दुनिया में नहीं रहता है, तो उसकी फैमिली को इतना क्लेम मिल जाए जो यदि उसकी फैमिली बैंक में रखे तो जो उसका ब्याज मिले वो ब्याज उतना हो जितना कि वो व्यक्ति हर महीने अपनी फैमिली को पैसा कमा कर देता था। और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि यदि आप उस व्यक्ति को अच्छे से इंश्योरेंस प्लान बता पाएंगे उसके घर के खर्चों को सुरक्षित करने के हिसाब से, तो वो बहुत ही आसानी से अपने घर को सुरक्षित करने के लिए आपसे इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद लेगा।